Hello students, अभी हम लोग क्लास 12 Physics में Most Important MCQ यानी Objective प्रश्न उत्तर को पढ़ेंगे पहला प्रश्न है, भॉल्ट मिटर मापता है विभुवांतर को भॉल्ट मिटर मापता है विभुवांतर को, Option B सही उत्तर होगा आगे देखिए आगला प्रश्न निम्नलखित में कोण संबंद सही है, Option A वेक्टर E बराबर वेक्टर F बटे Q, यानी E बराबर F बटे Q होता है विध्यूद छेतर की तिरुवता बराबर बल बटे आवेस होता है निम्नलखित में कोण संबंद सही है, तो Option A सही है आगे देखिए question number 3 बिध्यूत बिभाव बराबर होता है W बटे Q B बराबर W बटे Q होता है option B सही उत्तर आगे देखिए अगला प्रस्न बिध्यूत या दिधुर्वा आघुर्ण का SI मातरक होता है कुलाम मिटर बिध्यूत या दिधुर्वा आघुर्ण का SI मातरक होता है कुलाम मिटर option A सही उत्तर आगे देखिए एक फेराड बराबर होता है option B एक कुलाम परती भॉल्ट एक फेराड के बराबर होता है option B सही उत्तर आगे देखिए आवेशित चालक की इस्तिथिच उर्जा होती है हाप CB स्क्वेर आवेशित चालक की इस्तिथिच उर्जा होती है 1 बटे 2 CB स्क्वेर option B सही उत्तर आगे देखिए हवा में एपसलोन आर का मान होता है हवा में एपसलोन आर का मान होता है एपसलोन आर को पराविदुतां कहते हैं जिसका मान मुक्तकास में बायू में हवा में एक होता है एक, ओप्सन सी सही उत्तर आगे देखिए बिध्यू छेतर में एक आवेशित कान पर लगने वाला बल का मान होता है बिध्यू छेतर में एक आवेशित कान पर लगने वाला बल का मान होता है अब बराबर QE बल का मान F बराबर QE होता है option A सही उत्तर QE आगे देखिए छेतर में A और B के बिच समतूलिय धरिता है चित्र में A और B के बीच सम्तुली धरिता बोल रहा है क्या होगा तो देखें चित्र में A और B के बीच दो गोसी संधरित्र की धरिता समांतर करम में सयोजीत है तो समांतर करम में सम्तुली धरिता का सिंपल जोड होता है यानि C और C, 2C हो जाएगा Option C सही उत्तर चित्र में दोनों C समांतर करम यानि पास्व करम पेरलेल में सहयोजित है और पेरलेल में संधरित्र की सम्तुलिधरिता निकालते समय सिंपल जोड करते हैं तो C, C, 2C हो जाएगा Option C सही उत्तर आगे दखिए परतिरोधों के समांतर करम सयोजन में निम्नलिखित में कौन रासी समान रहती है विभवांतर परतिरोधों के समांतर करम सयोजन में परतियक परतिरोधक के लिए विभवांतर का मान एक समान होता है सरेनी करम में धारा का मान एक समान होता है और समांतर करम में बिवांतर का मान एक समान होता है Option A सही उत्तर आगे question है एक हेंडरी बराबर होता है एक हेंडरी बराबर होता है Option A सही उत्तर होगा 10 to the power 3 मीली हेंडरी 10 to the power 3 मीली हेंडरी Option A सही उत्तर होगा आगे देखिए कारबन परतिरोत का रंग कोड में पीला रंग का मान होता है कारबन परतिरोत का रंग कोड में पीला रंग का मान चार होता है चार, ओप्सन D सही उत्तर होगा कारबन परतिरोत का रंग कोड में पीला रंग का मान चार होता है आगे देखिए पधार्त की पर्तिरोधक्ता के लिए निम्नलखित में कौन सही है पर्तिरोधक्ता का सूत्र कौन सही है खोजिए ओप्सन ए सही है रो बराबर आर ए बाई एल रो बराबर पर्तिरोध छेतरफल बटे लंबाई याणि रो बराबर R A by L, option A सही उत्तर आगे देखिए, बिभाव परवनता बराबर होती है बिभाव परवनता बराबर होती है D B by D X, option C सही उत्तर होगा आगे देखिए, बिध्यूत फलक्स का SI मातरक है बिध्यूत फलक्स का SI मातरक है, बिध्यूत फलक्स का SI मातरक है बिध्यूत्स मीटर, option C सही उत्तर होगा आगे देखिए, संबंध Q बराबर N E में निम्नेलखित में कौन N का मान संभव नहीं है आवेश का quantum current theory में Q बराबर N E होता है जहाँ पर एन कमान हमेशा पुर्णांक में होता है ठीक है दसमलो में और भीन के रुप में नहीं होता है यानि option C 4.2 ये संभव नहीं है एन कमान कभी भी दसमलो में या भीन के रुप में संभव नहीं होगा हमेशा पुर्णांक में संभव होगा यानि 4, 8, 100 यह संभव है लकिन option C 4.2 संभव नहीं है आगे देखिए आगे प्रश्न है एक समांतर पट्टी का संधरितर की धरिता के लिए निमनलखित में कौन सही है एक समांतर पट्टी का संधरितर की धरिता के लिए निमनलखित में कौन सा बेंजक सही है option A सही है epsilon naught A by D epsilon naught into A by D यह सही है option A सही है आगे देखिए विध्यूत परिपत की सक्ति होती है विध्यूत परिपत की सक्ति यानि पावर होती है भी स्क्वेर बटे आर option c सई उतर होगा v square बटे r आगे देखिए last प्रश्ण धरित्य पर्तिगात होता है धरित्य पर्तिगात यानि संधरित्र पर्तिगात होता है xc बराबर 1 बटे omega c option d सई उतर होगा xc बराबर 1 बटे omega c option d सई उतर होगा तो चलिए अभी आम लोग physics में most important very very important mcq यानि objective प्रश्ण उतर को देखें जो आपके jackboard के लिए बरदान साबित होगी मिलेंगे फिर आगला objective वीडियो में तब तक के लिए bye bye thank you